ये बात तो आप जानते ही है कि इन दिनों शोशल मीडिया पर हर जगा कैटरीना और विकी की शादी की बात चीट हो रही है और ऐसे में कैटरीना और विकी की शादी से चीट पहले विकी कोशल और कैटरीना की जिन्दकी उनकी परिवार उनकी परिवार के सदस से कैटरीना की नीजी जिन्दकी विकी कोशल की परसनल लाइफ उनकी कर्फेन उनकी एक्स सबसे जुड़ी वाते शोशल मीडिया पर सामन आ रही है ऐसे में आप सामने आई है बॉलिवूड एक्टर विकी कोशल और केटरीना कैफ की शादी से पहले विकी कोशल की संपत्ती पर खबर जी हाँ बॉलिवूड एक्टर विकी कोशल जोकी इंदिरो अपनी फिल्म और परसनल लाइफ को लेकर खूब चर्चा बटोर रह में करियर बनाना था जिस वजह से अनुरा कर्शब के फिल्म गैंग्स और वासेपूर में एक असिस्टेंट डिरेक्टर के तौर पर उन्होंने काम किया था जिसके बाद उनको अपनी पहली फिल्म मसान में देखा गया विकी कोशल इस फिल्म में बैतरीन अंदाज में अगर भारत के पैसों में अगर उसकी बात की जाए तो आपको बता दे कि इस वक्त विकी कोशल की पास कुल संपत्ती 22 करोड रुपे की हैं आपको बता दे कि विकी कोशल हर साल 3 करोड रुपे की कमाई करते हैं विकी कोशल हर फिल्म का 3 से 4 करोड रुपे चार्ज करते हैं साल 2018 में रन्बीर कपूर की फिल्म संजु में नज़राय थी 2018 में रिलीस हुई फिल्म राजी ने बॉलिवूड बॉक्स आफिस पर धमाका किया था जहां पर आलिया भट के साथ नज़राय थे विकी कोशल का फिल्मी करियर इन दिनों काफी जादा अच्छा चल रहा है और अपनी सक्सस के पड़ाव की और बढ़ रहे है विकी कोशल नेक्स नाइन नाइफ की रिपोर्ट